सत श्री अकाल, welcome to Bluebird overseas. मैं हूं जितेंद्र सिंह। आपने कनाडा में वीज़ा अप्लाई किया था और आपका वीज़ा रिफ्यूज़ हो गया, तो आप क्या दोबारा वीज़ा ले सकते हैं कि नहीं ले सकते? आज की वीडियो में हम इसी पे बात करेंगे, क्योंकि ये क्वेश्चन रहता है काफ़ी के मन में कि कोई कंट्री यदि वीज़ा एक बार रिफ्यूज़ कर दे तो उसके बाद वीज़ा नहीं आता है। तो बट आज की वीडियो में हम इसी पे बात करने वाले हैं। और यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, क्योंकि इस चैनल पे हम इस तरीके की और भी वीडियोस लेके आते रहते हैं जिसमें हम इन्फॉर्मेशन देते हैं टूरिस्ट वीज़ा से रिगार्डिंग। सबसे पहले जब भी आपका वीज़ा रिफ्यूज़ होता है किसी भी कंट्री से हो, चाहे वो कनाडा से है चाहे शेंगन से है, तो सबसे पहले आप फाइंड आउट करें कि आपका वीज़ा रिफ्यूज़ क्यों हुआ। क्योंकि यदि आप ये फाइंड आउट करते हैं कि आपका वीज़ा रिफ्यूज़ क्यों हुआ है तो आपके लिए काफ़ी चीज़ें ईजी हो जाती हैं समझनी, क्योंकि यदि आपके पास रीज़न है तो आप उसको इम्प्रूव कर सकते हो। तो जब भी आपका कनाडा से वीज़ा रिफ्यूज़ हो तो सबसे पहले आप अपनी प्रोफाइल को दोबारा देखें। दोबारा देखने से क्या होता है कि आपके नज़रिए से प्रोफाइल दोबारा निकल रही है तो उसमें कुछ पॉइंट आपको नज़र आ सकते हैं कि क्या कमी रही होगी। तो कई बार क्या होता है, वीज़ा ऑफिसर की वजह से भी वीज़ा रिफ्यूज़ होते हैं, बट आपको कभी ये चीज़ पता नहीं चलेगी क्योंकि वीज़ा ऑफिसर कनाडा में आपको रिटर्न में कुछ ऐसा नहीं देते हैं कि आपकी प्रोफाइल क्यों हम रिजेक्ट कर रहे हैं। ऐसी गलतियाँ यूके में ज़रूर होती हैं। यूके वाले क्या करते हैं कि आपको पूरा एक लेटर लिख के देते हैं कि वो वीज़ा क्यों रिफ्यूज़ कर रहे हैं, तो उस केस में वो चीज़ आपकी हेल्प कर देती है। और यदि आपका वीज़ा रिफ्यूज़ हुआ है तो आप प्री एक्शन प्रोटोकॉल के लिए जा सकते हैं। ऐसे केस में यही बेनिफिट है कि यदि आप यूके से रिफ्यूज़ हो तो आप प्री एक्शन प्रोटोकॉल के लिए जा सकते हैं। बट कनाडा में ऐसा नहीं है। कनाडा में आपको अपील करने का चांस नहीं मिलता और आपको रिटर्न में ऐसा कुछ नहीं मिलता कि वो वीज़ा रिफ्यूज़ क्यों कर रहे हैं, क्योंकि वो जो रीज़न देते हैं उसमें जस्ट वो फैमिली टाइज़, आपके होम टाइज़ और फाइनेंशियल टाइज़, ऐसे रीज़न देके आपको रिफ्यूज़ कर देते हैं। बट एग्जैक्ट क्या कमी है आपकी प्रोफाइल में वो नहीं बताते। तो क्या करना है, आपकी प्रोफाइल आपको देखनी है। प्रोफाइल जब आप देखते हैं तो उसमें आप देखें कि आपकी प्रोफाइल में क्या एलिजिबल थी या नहीं। यदि आपकी प्रोफाइल एलिजिबल है तो आप कैसे चेक कर सकते हैं? सबसे पहले आप अपनी इनकम को चेक करें, आपकी इनकम कैसी है। यदि आपकी इनकम अच्छी है, यानी आप चालीस पचास हज़ार मंथली कमा रहे हैं, चाहे वो दो इनकम सोर्स हो चाहे एक इनकम सोर्स हो, तो आप इनकम वाइज एलिजिबल हैं। अब उसके बाद आप चेक करें कि आपके फाइनेंशियल टाइज जो इंडिया में वो हैं या नहीं, यानी आपके पास प्रॉपर फंडिंग थी, आपने अप्रॉक्स सिंगल विजिट के लिए सात से आठ लाख फंडिंग शो की हुई है। यदि शो की हुई है तो आप एलिजिबल हो, क्योंकि छः लाख तक की फंडिंग भी एलिजिबल होती है कनाडा में। और यदि आपका छः सात आठ के बीच में आपने की है तो बिल्कुल ओके है।
अब इससे नेक्स्ट स्टेप जो आता है वो आता है कि आपकी फैमिली टाइज इंडिया में थे या नहीं, क्योंकि कनाडा ये भी चीज़ देखता है कि आपके फैमिली टाइज हैं कि नहीं। उनको इसलिए देखना पड़ता है कि यदि आप उनकी कंट्री में ट्रैवल के लिए जा रहे हो तो उसके बाद क्या वापस आप इंडिया आओगे या नहीं आओगे। यदि उनके पास सॉलिड ये रीज़न उनको मिल जाता है कि आप वहाँ ट्रैवल करके इंडिया वापस आओगे तो वो आपको वीज़ा दे देते हैं। तो इस तरीके से यदि आपकी प्रोफाइल एलिजिबल है तो आपको डेफिनेटली दोबारा अप्लाई करना चाहिए। बट दोबारा अप्लाई कैसे करें? दोबारा अप्लाई कनाडा में करने जा रहे हैं तो बस ध्यान रखें कि आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसमें आप हर एक इन्फॉर्मेशन प्रॉपर दें और आप प्रीवियस जो एप्लीकेशन फॉर्म था उसके अकॉर्डिंगली ही आप उसमें कंपैरिजन भी कर सकते हैं कि क्या ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन तो नहीं थी जो आपने गलत फिल कर दी हो या जिसकी वजह से आपकी प्रॉपर इन्फॉर्मेशन वीज़ा अफसर के पास ना गई हो, तो वो भी एक रीज़न हो सकता है। तो एक एप्लीकेशन फॉर्म प्रॉपर करें, उसके बाद आप अपना जस्टिफिकेशन लेटर ज़रूर एक प्रॉपर लिखें। यदि आपका जस्टिफिकेशन लेटर एक प्रॉपर लिख देते हैं तो वो आपकी हेल्प कर देता है वीज़ा में, क्योंकि वीज़ा अफसर जब आपका कवर लेटर पढ़ेगा तो उसमें यदि जस्टिफिकेशन लेटर अच्छे तरीके से गया हुआ है उसमें आपकी प्रोफाइल और स्ट्रांग हो जाती है। तो जस्टिफिकेशन लेटर एक प्रॉपर लिख दें, जस्टिफिकेशन प्रॉपर लेटर में एक्सप्लेन करें कि आपके पास क्या-क्या रीज़न इंडिया वापस आने के, कैसे आपकी वो हेल्प करेंगे आपकी प्रोफाइल को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए। यदि ये सारे पॉइंट रहते हैं फिर आपके लिए बड़ा इजी हो जाता है अपनी प्रोफाइल को स्ट्रॉन्ग करने में। फिर एक आपके पास एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट हो जाता है अपनी प्रोफाइल को जस्टिफाई करने के लिए। तो इस तरीके से आप अपनी प्रोफाइल को दोबारा कर सकते हैं, अपनी एलिजिबिलिटी चेक करें, अपनी कमियां फाइंड करें, उनको दूर करें और साथ में प्रॉपर जस्टिफिकेशन लेटर लिखें और देन अप्लाई कर दें। और यदि आप पहले रिफ्यूज़ है, चाहे एक बार, चाहे दो बार, चाहे तीन बार, तो आप अपना वीज़ा ज़रूर ले सकते हैं कनाडा से। और यदि आपको हमारी हेल्प चाहिए हो तो हमारी टीम से दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करके आप वीज़ा भी अप्लाई करवा सकते हैं। और यदि हमारी टीम की तरफ से आपकी कॉल पिक ना हो तो प्लीज़ WhatsApp ज़रूर कर दें, हमारी टीम आपको बैक कॉल ज़रूर करेगी। तो मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए सत श्री अकाल।